Hi friends, welcome हमारे यूट्यूब चैनल्स पर। ये हमारा सेट नंबर 16 है और आज हम सॉल्व करेंगे प्रीवियस ईयर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ये प्रीवियस ईयर के सॉल्व क्वेश्चन होंगे और आपके रिवीजन्स के लिए very very important role play करेंगे। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं और एग्जाम्स में पूछे जाते हैं सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए। कोई भी नर्सिंग परीक्षा हो, जॉब से रिलेटेड सभी के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। वो कोई भी, जैसे कि ऑल स्टेट के सी एच ओ एग्जाम्स के लिए, A N M, G N M, staff nurse के एग्जाम्स के लिए, U P triple S C A N M के लिए, Rajasthan C H O, Uttar Pradesh N H M के लिए, Staff Nurse के लिए, ग्रुप फाइव वेपन्स के लिए very very important role play करेंगे। E S I C nursing exams, army nursing, C R P F nursing के एंट्रेंस एग्जाम, पीजीआई रोहतक के लिए, एम्स नर्सिंग के लिए, एम्स बिहार के लिए very very important role play करेंगे। M P H W, B F U H S nursing exam, B S C nursing post, B S C nursing के एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है ये आपकी स्क्रीन पर। मोस्टली क्वेश्चनों का रिवीजन करेंगे, ज़्यादा डिटेल्स में बात न करते हुए, क्योंकि क्वेश्चन आपके रिवीजन के लिए रखे गए हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर आप पहला पढ़ें, फिर आंसर बताएं और लास्ट में बताएं आपने कितने क्वेश्चन सही किए। ओके, क्वेश्चन नंबर पहला ये रहा आपकी स्क्रीन पर। गर्भावस्था के दौरान कौन सी संरचना हार्मोन्स के लिए पावर हाउस के रूप में कार्य करती है? Which structures act as a power house for hormones during pregnancy? क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन देख लीजिए आप, जो भी आपको लग रहा है कि हाँ ये हो सकता है, आप अपना आंसर बताने की कोशिश करें। अगर नहीं भी लग रहा है फिर भी आप तुक्का मारने की कोशिश करें। ठीक है, कमेंट करिए अपना आंसर। गर्भावस्था के दौरान कौन सी संरचना हार्मोन्स के लिए पावर हाउस के रूप में कार्य करती है? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। क्या ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा? प्लेसेंटा। क्या होगा आंसर? प्लेसेंटा इसका राइट आंसर होगा। गर्भावस्था के दौरान जो संरचना होती है हार्मोन्स के लिए पावर हाउस के रूप में कार्य करती है या पावर हाउस के रूप में ड्यूरिंग ड्यूरिंग the pregnancy कार्य करती है, वो संरचना कौन सी, वो स्ट्रक्चर्स कौन सा है? प्लेसेंटा को कहा जाता है। ठीक है, प्लेसेंटा को कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर आप दूसरा पढ़ें फिर आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर दूसरे पे पूछा गया है, गर्भावस्था के दौरान शरीर के किन अंगों में शारीरिक परिवर्तन होते हैं? Which organs in the body undergo physiological changes during the pregnancy? क्या है राइट आंसर? सिलेक्ट करें आप राइट आंसर, जो भी आपको लग रहा है कि हाँ ये हो सकता है, इसका आंसर तो आप ज़रूर बता सकते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। गर्भाशय में चेंजमेंट आता है या फिजियोलॉजिकल चेंजेस देखे जाते हैं वेजाइना में and in breast size increase हो जाता है, इसलिए option D is the right answer. Okay, चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये है आपकी स्क्रीन पर next question. Okay, question number next number problems हुई है। ओके, बट आप क्वेश्चन पे फोकस करेंगे। क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, ये लिखा है आरबीसी में परिपक्वता दोष किसकी कमी में देखा जाता है? मैं ये लिखा है maturity defect in RBC is seen in the deficiency of.
कमेंट करें आरबीसी में परिपक्वता दोष, ठीक है, आरबीसी मेच्योर नहीं होते, ठीक है, वो कौन सा विटामिन की जब बॉडी में कमी हो जाती है तो आरबीसी मेच्योर नहीं हो पाते। सिलेक्ट करेंगे आप राइट आंसर, ठीक है, नंबर्स आप अपने हिसाब से डाल लेंगे, यहाँ पर नंबरिंग प्रॉब्लम है, डोंट वरी, ओके, ये रिवीजन्स के लिए आपके क्वेश्चन है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है फॉलिक एसिड। क्या है? फॉलिक एसिड, ओके, इसे विटामिन बी नाइन के नाम से भी जाना जाता है और फोलासिन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फोलासिन, ठीक है, फोलासिन के नाम से भी जाना जाता है, फोलासिन विटामिन बी नाइन भी कहा जाता है, ओके। तो आरबीसी में मेच्योरिटी, इस मेच्योरिटी नहीं हो पाती या आरबीसी मेच्योर नहीं हो पाते जब कमी होती है किसकी? फॉलिक एसिड की। फॉलिक एसिड का मतलब विटामिन बी नाइन, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये है आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन में नंबरिंग प्रॉब्लम्स है, ठीक है, बहरहाल आपको क्वेश्चन पे फोकस करना है और अपने आंसर बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नेक्स्ट है ये आपकी स्क्रीन पर, गर्भावस्था में कुल रक्त की मात्रा लगभग कितनी बढ़ जाती है? Approximately how much totals blood volume increase in pregnancy. क्या है राइट आंसर इसका? सिलेक्ट करें आप राइट आंसर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है फिफ्टीन हंड्रेड एम एल। कितना होता है? ये लिखा है डेढ़ डेढ़ हज़ार एम एल, एक हज़ार पाँच सौ एम एल। गर्भावस्था में कुल रक्त की मात्रा लगभग बढ़ जाती है, कितनी बढ़ जाती है? पंद्रह सौ एम एल बढ़ जाती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, okay, option C is the right answer. Question number आप फाइव पढ़िए अपनी स्क्रीन पर। Question number five, question number five पर पूछा गया है प्रसव का तीसरा चरण क्या है। इसका मतलब है कि what is the third stage of the delivery, मतलब कितना होता है, टाइमिंग पूछा गया है, ठीक है, अवधि पूछी गई है, आपको बताना है प्रसव की तीसरी स्टेज की, थर्ड स्टेज की अवधि कितनी होती है या क्या है, मतलब वही है, ठीक है, तो आपको बताना है कितनी अवधि होती है, टाइम पीरियड पूछा गया आपको, सिलेक्ट करना है right answer. What is the third stage of the delivery का आपको बताना है, टाइम पीरियड ड्यूरेशन बताना है। कमेंट करिए आप राइट आंसर जो भी आपको लग रहा है कि हाँ ये हो सकता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट, ठीक है, fifteen minute, option B is the right answer, okay. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स, लोहे के अवशोषण को बढ़ावा देने वाले पदार्थ कौन सा है? ये लिखा है which is the substance that promote the absorption of the iron. क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करें आप राइट आंसर, जो भी अप्रोप्रिएट आंसर आपको लग रहा है। अगर नहीं भी लग रहा है तुक्का मारिए आप, ठीक है, मैंने देखा है बहुत से लोगों के तुक्के बहुत सही होते हैं, ठीक है। तो लोहे के अवशोषण को बढ़ावा देने वाला पदार्थ कौन सा है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या है ऑप्शन, सॉरी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, विटामिन सी है, ऑप्शन डी है, ठीक है, option D and vitamin C लोहे के अवशोषण को, एब्जॉर्प्शन को क्या करता है, बढ़ावा देता है। तो ऑप्शन ऑप्शन डी होगा और विटामिन सी होगा। देखिए हम आपको बताते हैं, कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि एनीमिया निम्न में से किसकी कमी के कारण हो जाता है और ऑल ऑफ the above के रूप में जाना जाता है, ठीक है। उसमें विटामिन से लिख दिए जाते हैं, फॉलिक एसिड भी लिखा जाता है और, और भी विटामिन दिए जाते हैं, आयरन भी दिया जाता है और विटामिन सी भी दिया जाता है। तब ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ the above, क्योंकि विटामिन सी की वजह से भी एनीमिया हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि ये विटामिन सी क्या करता है, आयरन को बढ़ावा देता है, ठीक है, और आयरन की कमी से ही एनीमिया होता है। जनरली क्या होता है, सामान्यतः आयरन की कमी से ही एनीमिया होता है। जब आप आयरन की कोई भी सब्सटेंसेज या फल वगैरह कुछ भी चीज़ें, सब्जी वगैरह आप वेजिटेबल्स वगैरह इस्तेमाल करते हैं, खाते हैं, अगर आप विटामिन सी पर्याप्त मात्रा में नहीं लेते तो क्या होगा, आपका बॉडी आयरन जो होता है, लोहा जो होता है, उसका एब्जॉर्प्शन नहीं कर पाता, ठीक है, उसका अवशोषण नहीं कर पाता, इसलिए आपको एनीमिया हो सकता है, ठीक है। इसलिए वाइटल रोल प्ले करता है आपकी बॉडी में विटामिन सी। इसका जो साइंटिफिक नेम होता है या रासायनिक नेम होता है, एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एस्कॉर्बिक एसिड। ओके, तो ध्यान रखेंगे आप। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, question number seven, vitamin B twelve में कौन सी धातु पाई जाती है? Which metals is found in vitamin B twelve? क्या है राइट आंसर इसका? सिलेक्ट करेंगे आप राइट आंसर जो भी आपको लग रहा है। Which metals is found in vitamin B twelve? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है एएनएम के एग्जाम्स में भी और भी कई एग्जाम्स में। सिंपल है लेकिन आपके रिविजन्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ताकि आप भूल ना जाएँ। रिविजन्स जो होता है ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके लाइफ में। अगर कोई भी आप टॉपिक पढ़ते हैं, अगर उसका रिविजन्स नहीं करते तो आपके माइंड से जल्द ही निपट जाती है, निकल जाती है, ठीक है। तो परमानेंट के लिए आपके माइंड में बनी रहे, इसलिए आप रिविजन्स ज़रूर करते रहें, ठीक है। अगर आप सोचेंगे कि हम इन फ्यूचर्स कभी करेंगे तो कभी कभी नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए आप जब भी मौका मिले आप ज़रूर करें, ठीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा कोबाल्ट, ठीक है। विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट एक धातु होती है, मेटल्स होता है, ये पाया जाता है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और जो विटामिन बी ट्वेल्व होता है इसका कई बार रासायनिक नाम पूछा गया है, साइनोकोबालामिन होता है। क्या होता है? साइनोकोबालामिन, ठीक है। इसमें जो कोबाला लिखा है ना वर्ड, कोबालामिन, ठीक है, तो कोबाला का मतलब होता है कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है। साइनोकोबालामिन ये विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम होता है, ओके। अगर हिंदी में लिखना चाहें तो जैसा कि मैं बोलता हूँ आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट एक क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर एट, निम्नलिखित में कैल्शियम का सबसे अच्छा स्रोत है या सोर्स है? In the following is the best source of the calcium. कौन सा है आपको बताना है, क्या है बेस्ट सोर्सेज कैल्शियम का। सिलेक्ट करेंगे आप right answer. In the following is the best source of the calcium, calcium का बेस्ट सोर्सेज है आपको बताना है। ऑप्शन बीस का राइट आंसर होगा दूध, मिल्क, ठीक है। मिल्क में सबसे ज़्यादा कैल्शियम पाई जाती है ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ठीक है, सबसे ज़्यादा। जो अंडा लिखा है इसमें प्रोटीन पाई जाती है, क्या पाई जाती है? प्रोटीन पाई जाती है, काफ़ी अच्छी मात्रा में पाई जाती है, सभी प्रकार के अमीनो एसिड पाए जाते हैं। दाल लिखा है, दाल में भी प्रोटीन पाई जाती है। ये लिखा है मीट, मीट में भी क्या पाई जाती है? प्रोटीन पाई जाती है, ठीक है। अगर अलग अलग बात करें तो मीट में क्या है, विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है। जैसे कि मैं पिछले वीडियो में आपको बता चुका हूँ, विटामिन बी ट्वेल्व मीट में पाया जाता है, चिकन वगैरह मटन वगैरह में, ठीक है। और ये लिखा है पल्सेज में प्रोटीन पाई जाती है, स्पेशली एग्स में क्या पाए जाते हैं, अमीनो एसिड, या यूँ कहेंगे अच्छे लेवल्स की प्रोटीन सभी मिल जाती हैं, सभी अमीनो एसिड एग्स में पाई जाती हैं, ठीक है। और जो मिल्क होता है इसमें कैल्शियम काफ़ी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये है आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन पर पूछा गया कौन सा हार्मोन मानव शरीर में कैल्शियम के अवशोषण को कम करता है? Which hormones reduces absorption of the calcium in the body, in human body या इन द बॉडी? आप सेलेक्ट करें राइट आंसर। कौन सा हार्मोन से मानव शरीर में कैल्शियम के अवशोषण को, जो कैल्शियम होता है इसके एब्जॉर्प्शन को क्या करता है, कम करता है। सेलेक्ट कीजिए अपने राइट आंसर जो भी आपको लग रहा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है क्या? Calcitonin. Calcitonin is the right answer. Option A इसका राइट आंसर है। रिवीजन के लिए पहले जो वीडियो बनाए थे ना अपने जीएस इंडिया चैनल्स पर, वहाँ पर काफ़ी भारी भरकम मात्रा में हमने डिटेल्स में बताया था आपको, ठीक है। तो आप इसलिए यहाँ रिवीजन्स के लिए आपके क्वेश्चन नंबर आप टेन पढ़ें, फिर आंसर बताइए। डिप ये लिखा है डिप्लोपिया का अर्थ है या डिप्लोपिया अर्थ है, आप इस तरह समझिए, डिप्लोपिया मीन। सेलेक्ट कीजिए आप राइट आंसर, जो भी आपको लग रहा है कि हाँ ये हो सकता है, आप बेहिचक अपने आंसर बता सकते हैं। अगर नहीं भी आ रहा तो तुक्का मारिए आप, ठीक है, कम से कम कुछ तो कीजिए। ऑप्शन बीस का राइट आंसर होगा क्या? दोहरी दृष्टि। ये डिप्लोपिया का मतलब होता है दोहरी दृष्टि, डबल विजन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डबल विजन। अब हम पहले समझेंगे कि डबल विजन कैसे दिखाई देता है, ठीक है। आ, कई कंडीशन या कभी-कभी ऐसा हो जाता है या कई जगह इसे डिफाइन किया गया डिप्लोपिया डबल विजन के रूप में जाना जाता है। Diplopia when you see two image, sorry one image का आप वन इमेज का आप क्या करते हैं, सेम थिंग का टू इमेज देखते हैं। क्या करते हैं, यू सी टू इमेज, आप दो इमेज देखते हैं ऑफ द सेम थिंग, एक ही वस्तु का इसका मतलब है, ठीक है। मान लो कि यहाँ पर आपको आम बना दिया गया, ठीक है, ये मैं सॉरी मान लो कि ये मैंगो है, ठीक है, आपको मैंगो के कितने रूप दिखाई दे रहे हैं, ये है एक ही मैंगो, ठीक है, लेकिन आपको दो दो दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसी को डिप्लोपिया कहा जाता है, ठीक है। एक तरह का डिसऑर्डर हो जाता है, एक तरह का डिसऑर्डर होता है, तो इसी को डिप्लोपिया कहा जाता है, ओके। और इसे करेक्ट भी किया जा सकता है, इसका इलाज भी है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो को आप लाइक कीजिए, ठीक है। इससे कुछ फ़ायदा नहीं होता, बशर्ते लगता है कि आप लोगों को थोड़ा बहुत पसंद आया होगा, ओके। तो जैसी आपकी मर्जी है, अगर चैनल पे नए सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो भी हमारा मिल सके, ओके। और किसी भी तरह का कोई कन्फ्यूजन हो किसी प्रकार के क्वेश्चन में तो आप ज़रूर हमें सजेस्ट कर सकते हैं, और जो भी आप पढ़ना चाहते हैं वो भी आप बता सकते हैं। इस चैनल्स में हम आपको क्या पढ़ाएँ, ठीक है। बाकी हम अपने अकॉर्डिंग आपको रिविजन कराते रहेंगे, यहाँ पर भी डेली आपको रिविजन सब मिलते रहेंगे, ठीक है। और जो भी अदर सब्जेक्ट होते हैं हम इधर ही पढ़ा देते हैं, ओके। तो इसलिए चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक करना। चलते हैं हम, जल्दी मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friend, thank you, bye bye, take cares.